हेलो मेकअप लवर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये black smokey eye makeup look. बहुत ग्लैमरस है, बहुत इजी भी है, जल्दी से हो जाएगा, बहुत ज़्यादा स्टेप्स नहीं रखे मैंने इस मेकअप के अंदर। मुझे पूरी उम्मीद है आपको भी मेकअप बहुत अच्छा लगेगा। एक्चुअल में हर लड़की को ये black smoky eye makeup look बहुत पसंद आता है, लेकिन थोड़ा सा टिपिकल लगता है गर्ल्स को। तो आज मैं आपको बहुत ईजी वे में ये black smoky eye makeup look दिखाऊंगी।
फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में कि मैंने ये लुक कैसे अचीव किया है। ये लुक किसी भी ओकेजन पे, किसी भी फेस्टिवल पे या किसी भी ड्रेस के संग बहुत ईजिली आप मैच कर सकते हैं। अगर आपको कोई मेकअप नहीं समझ में आ रहा तो फटाफट से स्मोकी आईज कीजिए और आप रेडी हैं उस मेकअप के लिए। उससे पहले गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो don't forget to subscribe my channel और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले जो मेरे वीडियोज़ हैं उसके अपडेट्स आपके पास पहुँचते रहें। तो चलिए फटाफट से चलते हैं इस वीडियो की तरफ।
सबसे पहला स्टेप मैंने यहाँ पे लिया है फेस वॉश के बाद टोनर लिया है मैंने। आपसे सेकंड स्टेप भी कह सकते हैं, first face wash, second toner. Toner लिया है गुड वाइब्स का rose glow toner. Five to six spray के बाद पैड ड्राई कर लिया है और लिप्स को मॉइस्चराइज कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने एन वाई बी की लिप बाम ली है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर। ये दो स्टेप्स मेकअप के लिए बहुत मेन होते हैं। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है प्राइमर मॉइस्चराइज़र। मैंने टोटली स्किप किया है इस मेकअप के लिए क्योंकि मेरा फेस थोड़ा सा ऑयली फील हो रहा था मुझे। और यहाँ पे मैंने लिया है सी वी बी का प्राइमर जो जिसका एटीन आवर्स स्टे है। मैं
अच्छा गाइज़ एक बात और, प्लीज़ यार अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं ना तो इसको शेयर भी कीजिए, क्योंकि मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ और मेरे को सब्सक्राइबर्स या व्यूज़ या मिनट्स ना मिले तो गाइज़ मेरी मेहनत टोटल वेस्ट है। प्लीज़ आप लोग मेरी हेल्प कीजिए सब्सक्राइब करके।
आईब्रोज़ के लिए फॉरा की अल्ट्रा स्लिम पेंसिल, जो ये पेंसिल है इसकी जो टिप आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्लीक है, बहुत ज़्यादा पतली फाइन है और एक साइड इसके स्पूली है। छोटे छोटे स्ट्रोक्स में वर्क करेंगे, इससे ना बिल्कुल नेचुरल लुक मिलती है। जस्ट because इसकी जो टिप है बहुत फाइन है और बहुत लाइट स्मूथ टेक्सचर है इसका। तो छोटे छोटे वर्क्स के संग काम करेंगे और अच्छे से अपनी आईब्रोज़ को नेचुरली फिल करेंगे, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं रखेंगे, नहीं तो आपकी आईज़ और आपकी आईब्रोज़ बिल्कुल ज़्यादा ब्लैक शो होंगी। ये देखिए, अब मैंने यहाँ पे लिया है कंसीलर। ये मैंने लिया है मेबलिन का फिट मी कंसीलर। ये मैं अपनी आईब्रोज़ को डिफाइन करूँगी और इसी से मैं अपनी आईज़ को भी कंसील करूँगी। अब एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से सब कुछ ब्लेंड आउट कर लेंगे डैप डैप करके। ये डैम ब्यूटी ब्लेंडर है। थोड़ा सा मैं अपनी आईज़ को और ज़्यादा जो मेरे स्पॉट्स हैं उसको कवर करूँगी। यहाँ पे मैंने लिया है एले गर्ल का प्लो प्रो कंसीलर, सॉरी। इसका शेड मेरे स्किन टोन से एक शेड लाइटर है। जो मेरे तिल हैं, जो छोटे छोटे ब्लैक स्पॉट्स हैं फेस पे, वो कवर कर लूँगी मैं इसे और बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से हाइड नहीं करूँगी, नहीं तो नेचुरल फिनिश जो आपके फेस की होती है वो बिल्कुल चली जाती है। बस हल्का हल्का सा टचअप किया है मैंने। ये देखिए मैंने अपने सारे तिल विल सब मार्क्स हाइड कर लिए हैं। नेक्स्ट मैं इसे सेट कर रही हूँ अपने कंसीलर को और जहाँ पे मैंने स्पॉट्स किए हैं। मेबलिन का फिट मी पाउडर लिया है, कॉम्पैक्ट पाउडर है ये। इसमें मेरा शेड है नेचुरल आइवोरी वन वन टू और ये देखिए अच्छे से सेट कर लेंगे। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ जो कि है फाउंडेशन। फिट मी फाउंडेशन लिया है शेड नंबर टू टू ज़ीरो और ये फर्स्ट टाइम लगा रही हूँ, यानी कि ये बॉटल मैंने अभी यूज़ की है, अभी ओपन की है। ये normal to oily skin type का फाउंडेशन है, इसीलिए मैंने टोटली मॉइस्चराइज़र स्किप कर दिया है। ऑलरेडी मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली भी फील हो रही थी मुझे और ये भी नॉर्मल टू ऑयली मेकअप वालों के लिए है, स्किन वालों के लिए है, तो मैंने मॉइस्चराइज़र स्किप कर दिया है। अगर आपको लगता है आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई फील हो रही है, खिंची खिंची फील हो रही है, तो आप बिल्कुल मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं। अब मैं अपने फाउंडेशन को ब्लेंड कर रही हूँ डैम ब्यूटी ब्लेंडर से और कवर कर लिया है मैंने लिप्स, ताकि जो उसकी लिप लाइन है बहुत अच्छे से हो जाए, जो हार्श लाइन है लिप की वो कॉन्टोरिंग में या कंसीलिंग में बहुत अच्छे से आए। अब इसे सेट कर लूँगी इसी पाउडर से, फिट मी फाउंडेशन फाउंडेशन को फिट मी पाउडर से ही सेट कर लूँगी मैं, कॉम्पैक्ट पाउडर से। अच्छे से सेट करना है ताकि जो आपका फाउंडेशन है वो बहुत ज़्यादा केकी फील ना हो आपको। अच्छे से सेट हो जाएगा तो केकी फील नहीं होता। अब यहाँ पे क्लैमी कॉस्मेटिक्स की पैलेट से मैंने ब्राउन्जर लिया है ब्राउन शेड का और थोड़ा सा मैं कंटूरिंग करूँगी, लाइट सी कंटूरिंग करूँगी, बहुत हार्श नहीं जाऊँगी, नहीं तो फेस बहुत ज़्यादा अब ब्लैक ब्लैक दिखेगा। एक तो आईज़ ब्लैक हैं, फिर ऊपर से फेस भी बहुत ज़्यादा डार्क और पतला पतला सा दिखेगा तो अच्छा नहीं लगता। थोड़ा सा नेचुरल फिनिश के संग चलेंगे हम। अच्छा, यहाँ पे कुछ गर्ल्स को प्रॉब्लम होती है नोज़ कंटूरिंग में, तो आप स्टेप्स बहुत ईजिली देख लीजिए किस तरीके से मैं नोज़ कंटूरिंग करती हूँ। हालांकि मुझे ज़रूरत नहीं है, अगर मैं नहीं भी करूँगी तो भी चल जाएगा, बट आपको दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा नोज़ कंटूरिंग करती हूँ। इसी पैलेट से मैंने ब्लश भी ले लिया और बहुत लाइट सा पीचिश पिंक कलर का मैंने ब्लश लिया है, इसे भी अप्लाई कर लूँगी बहुत लाइट लाइट सा। और उसके बाद लगा लूँगी मैं अपना एज यूजुअल हाईलाइटर। हाईलाइटर मैंने लिया है कलर्स क्वीन का गोल्डन शिमर।
तो अब चलते हैं अपने आई मेकअप की तरफ। यहाँ पे मैंने सबसे पहले पेंसिल ब्रश पे एक रेड शेड पिक करके अपने क्रीज एरिया पे लगा लिया है और नीचे मैंने कोई भी ट्रांजिशन शेड नहीं लिया है। वो आगे मैं आपको प्रोसीजर बताती चलूँगी ऐसा क्यों किया है मैंने। फ़िलहाल मैं एक फ्लैट टेपर्ड ब्लेंडिंग ब्रश से मैं इसे ब्लेंड कर रही हूँ और यहाँ पे आप ध्यान रखिए जितना आपको कंट्रोल चाहिए उतना आप अपने ब्रश को पकड़ सकते हैं। जैसे अगर आपको बहुत ज़्यादा हार्श चाहिए तो आप आगे की तरफ से पकड़ सकते हैं, अगर आपको थोड़ा लाइट और ब्लेंडिंग लुक चाहिए तो आप ब्रश को पीछे की साइड से पकड़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है एन वाई बे का काजल और ब्लैक स्मोकी के लिए यहाँ पे मैं अपने क्रीज, जो आपके लिड एरिया है, क्रीज एरिया से नीचे जो आपका लिड एरिया होता है वहाँ पे पूरे में काजल अप्लाई कर लूँगी और इसे एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। फ़िलहाल मैं लिड एरिया पे काम कर रही हूँ, लेकिन धीरे धीरे जैसे ही ब्लेंड होना शुरू होगा मैं इसे अपने क्रीज एरिया की तरफ आगे आगे बढ़ाती जाऊँगी। और गाइज़ यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आप स्मोकी आई लुक चाहते हैं तो इस बात का ध्यान रखिए जो भी आप ब्लैक काजल यूज़ कर रहे हैं वो थोड़ा सा ब्लेंडेबल हो। मैंने यहाँ पे एन वाई बे का लिया है, उसकी ब्लेंडिंग पावर कम है कि वो, क्योंकि वो स्मच प्रूफ है, इसीलिए अब मैं एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से, उसी पेंसिल ब्रश की हेल्प से इसकी जो हार्श लाइन है ना उसे रिमूव कर रही हूँ। अब यहाँ पे मैंने एक एंगल टेपर्ड ब्रश पे लिया है ब्राउन शेड और इसे डिपॉजिट करूँगी थोड़ा थोड़ा और ब्लेंड करती चलूँगी अपने ब्लैक काजल के संग, थोड़ा सा ब्लेंडेबल लुक आ जाए। अगर आप स्मोकी आइज़ कर रहे हैं तो आपको ब्लेंडिंग बहुत अच्छी चाहिए। अब मैं नीचे लोअर लैश लाइन पे भी सेम प्रोसेस कर रही हूँ, पेंसिल ब्रश से अपना ब्लैक आई शेडो लगा के फिर ब्राउन वाला आई शेडो स्मच कर दूँगी, ब्लेंड कर दूँगी अच्छे से। ये आप देखिए किस किस तरीके से मैं कर रही हूँ। ब्लेंडिंग पावर आपकी अच्छी होनी चाहिए, आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है सिर्फ ब्लेंडिंग में, अदरवाइज़ बहुत सिंपल स्टेप्स होते हैं इसके। आप देख रहे हैं दो से तीन शेड्स के संग आपका आई मेकअप बन जाएगा। ये देखिए अब मैंने यहाँ पे लिया है एन वाई बे का काजल। ये एट टू टेन आवर्स आपकी आईज़ पे स्टे करता है आराम से। अगर आपकी वाटरी आइज़ हैं तो सिक्स आवर्स फाइव आवर्स भी चल जाएगा, लेकिन मेरी आइज़ पे ये ऑलमोस्ट टेन आवर्स चलता ही चलता है। अब मैं इसे एक फ्लफ़ी एंगुलर ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने लिया है ए वाई ए का आईलाइनर। आप चाहें तो विंग भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर विंग नहीं बना रही हूँ क्योंकि मुझे फॉल्सीज लगानी है तो उसके लिए मेरे को बेस चाहिए और वो बेस एक लिक्विड आईलाइनर से बेटर नहीं मिल सकता। तो मैंने यहाँ पे बस जितना क्लोज़ अपनी लैशेज़ के हो सकता है उतना क्लोज़ मैंने लाइनर लगाया है। अब मैं यहाँ पे कर्ल कर रही हूँ अपनी लैशेज़ को ताकि मेरी जो लैशेज़ हैं वो एक कर्वी फील दें मुझे और थोड़ा सा फ्लफ़ी फुल फुलर सी दिखें।
मस्कारा मैंने लिया है मेबलिन का वाटरप्रूफ मस्कारा, फर्स्ट टाइम इसे यूज़ कर रही हूँ। तो थोड़ा सा इसके बॉन्ड के संग, इसके एप्लीकेटर जो ब्रश है उसके संग मुझे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि वो कुछ अलग सी शेप का है, मैंने कभी इस शेप का बॉन्ड यूज़ नहीं किया है। गाइज़ अगर आपको फॉल्सीज लगानी नहीं आती हैं तो आप देख सकते हैं किस तरीके से फॉल्सीज लगाई जाती हैं। मैंने यहाँ पे प्लकर का यूज़ किया है। अगर मैं फिंगर्स का यूज़ करती हूँ तो मेरा जो आईज़ का व्यू है वो पूरा कवर हो जाता है, इसलिए मुझे चिमटी या प्लकर ज़्यादा बेस्ट रहता है। अभी देखिए मैंने लिप्स के लिए लिया है सेवन हेवंस के लिपस्टिक इन नंबर सेवनटीन वन सेवन सेवनटीन। और ये देखिए कुछ इस तरीके से मैं इसको कैप को रिमूव कर लूँगी। ये बिल्कुल एक हैक होता है, जिन गर्ल्स को नहीं पता और उनकी लिपस्टिक कुछ इस तरीके की शो होती हैं तो ये टेस्टर लगा हुआ होता है ऊपर, आप उस टेस्टर को एज अ लिपस्टिक यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा जो लिपस्टिक आपका ख़त्म हो जाता है तो थोड़ा सा आपको लिपस्टिक इसमें मिल जाएगा। आप एक दो बार आराम से लगा सकते हैं, ज़्यादा भी लगा सकते हैं। और यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से लिप लाइन कर लेना है इसी टेस्टर की हेल्प से। तो ये तो एक हैक हो गया गर्ल्स के लिए, नहीं जिन गर्ल्स को नहीं पता था उनके लिए भी एक हैक का काम करेगा। आपकी लिपस्टिक ख़त्म हो गई, आप फटाफट से टेस्टर को रोटेट करो और उसमें से लिपस्टिक यूज़ करो। हुआ ना एक बड़ा अच्छा सा हैक। अब मैं इसी लिपस्टिक को पूरे लिप्स पे अप्लाई कर लूँगी और मेरा फाइनल लुक रेडी है। तो गाइज़ आपको ये लुक कैसा लगा? मुझे तो बहुत पसंद आया। अगर आपको भी अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा या नहीं। गाइज़ प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दिया करो, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। आप सब्सक्राइब तो करो, उसमें क्यों कंजूसी दिखा रहे हो?